Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।
आजकल facebook इस्तेमाल करने वाले हर व्यक्ति का बस एक ही सवाल है, आखिरकार ये messenger रूम है क्या और इस रूम का दरवाजा कहाँ से खुलता है? दरअसल बात ऐसी है कि कोरोना वायरस के लॉकडाउन के कारण वीडियो कॉलिंग ऐप्स की मार्केट में डिमांड बहुत बढ़ गई है और इसी लाइन में शामिल होने के लिए facebook ने मैसेंजर rooms नाम का ये नया फीचर निकाल दिया है। नमस्कार, मैं हूँ सिद्धार्थ चतुर्वेदी और आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio. और आज इस पॉडकास्ट में आपको बताएँगे कि ये messenger रूम आखिर है क्या और इसका इस्तेमाल करते कैसे हैं। जूम, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स और गूगल मीट की तरह मैसेंजर rooms भी वीडियो कॉलिंग वाला एक सिस्टम है। वैसे इसमें एक अलग बात है कि वो जूम, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स और गूगल मीट की तरह एक अलग से ऐप नहीं है, ये facebook और मैसेंजर का ही एक फीचर है। अब ये सवाल पैदा होता है कि आखिर मैसेंजर rooms में कॉल कैसे करें। अगर आपने facebook खोल रखा है तो न्यूज फीड में ऊपर की तरफ रूम नाम का एक बटन दिखाई पड़ेगा। वहीं अगर मैसेंजर खोल रखा है तो वहाँ जहाँ सब लोग नजर आते हैं वहीं पे आपको ये बटन मिल जाएगा। अब इस बटन पर जाकर क्रिएट पर क्लिक कर लें। अब एक छोटी सी विंडो खुल जाएगी आपके सामने, जिसमें आपको अपने हिसाब से कुछ सेटिंग्स करनी होंगी। सबसे पहले आपको मीटिंग की थीम तय करनी होगी, जिससे पता चलेगा कि ये रूम किस लिए बनाया गया है। इसके बाद आपको ये सिलेक्ट करना होगा कि कौन-कौन इस मीटिंग को ज्वाइन कर सकता है और आखिरी ऑप्शन इस रूम के स्टार्ट होने की टाइमिंग होगी। अब रूम बन जाने के बाद आपके दोस्तों को ये रूम न्यूज फीड के ऊपर दिखाई पड़ेगा, पर साथ ही साथ आपके पास एक लिंक भी आ जाएगा जिसको आप अपने दोस्तों को अलग से भी भेज सकते हैं अपने रूम में बुलाने के लिए। जैसे मान लीजिए कि आप किसी को अपने व्हाट्सएप से बुलाना चाहते हैं कि तो उसको आप ये व्हाट्सएप पे लिंक भेज सकते हैं और वो उस लिंक के जरिए आपके इस फेसबुक रूम में जुड़ जाएगा। अब ये रूम क्या होता है, इसे बनाते कैसे हैं, इन सब के बारे में तो आपको ज्ञान दे दिया, पर अब यह भी जानना जरूरी है कि इस रूम की अच्छी और बुरी बातें क्या हैं। और इस पर गहरी जानकारी लेने के लिए मैंने बात की साइबर एक्सपर्ट रितेश भाटिया से।
तो messenger रूम एक नवा फीचर है, जैसे अभी हमको पता है कि जैसे जूम है हमारा, गूगल मीट्स है वगैरह, ये सब जितने भी जो, जो वीडियो कॉलिंग है, हमारे video conferencing, virtual video conferencing के जो टूल्स होते हैं, तो वैसे ही ये एक फीचर इन्होंने भी निकाला है facebook में, मतलब वो क्यों पीछे रहे जब बाकी सब लोग ने भी किया हुआ है तो। अभी इसके अंदर कैसे हो गया, messenger में आपके पास एक टैब होएगा जहाँ पे जो चैट्स है उसमें फिर बॉटम राइट में एक और टैब है पीपल करके। आप पीपल पे जाएँगे तो वो बोलेगा क्रिएट अ रूम, और फिर आप एक रूम बना सकते हैं और उसके अंदर या तो आप वो रूम को ओपन रख सकते हैं या तो आप रूम में इनवाइट कर सकते हैं कि हाँ ये रूम में सिर्फ यही लोग आएँगे और इनके साथ आप फिर एक वीडियो कॉल कर सकते हैं।
facebook ने तो ये फीचर निकाल दिया और लोगों ने इसका भर भर के इस्तेमाल करना भी शुरू कर दिया है, पर जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए ये भी जानना जरूरी है कि इसकी खराब बातों से कैसे बचा जाए, और ये बता रहे हैं रितेश भाटिया।
देखो, अच्छी बात ये है कि ये एकदम फ्री है पहले तो पहले, और टाइम लिमिट नहीं है। तो ये ये किस चीज़ से हमें दिखती है? ये हमें इस चीज़ से दिखती है जैसे बाकी जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप्स है, जैसे गो टू मीटिंग हो गया है, वेबएक्स हो गया है सिस्को का, या जूम हो गया हमारा, या माइक्रोसॉफ्ट टीम्स हो गया, ये सारे पेड ऐप्स हैं। ये वाला कम्प्लीटली फ्री है, इसमें कोई टाइम लिमिट, इसमें कोई, और इसमें आप पचास जने डाल सकते हो। तो अगर आप देखेंगे तो जैसे गाँव में भी कैसा हो गया है, बच्चे बच्चे के पास भी facebook है। तो आज के दिन में एक स्कूल की टीचर भी एक मीटिंग रूम क्रिएट कर सकती है और पचास बच्चों को एक साथ ला सकती है और वहाँ पे ये लोग डिस्कशंस कर सकते हैं वगैरह। ये, ये काफ़ी एक पॉजिटिव चीज़ है। नेगेटिव्स ऑफ कोर्स उसकी लिस्ट बहुत लंबी है, एटलीस्ट मेरे साइड से तो काफ़ी लंबी है, क्योंकि मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि ये एंड टू एंड एनक्रिप्टेड नहीं है, वो वो एक सबसे बड़ा टेंशन वाला काम है। सेकंड वाला है जो facebook का अकाउंट होल्डर भी नहीं है, जिसके पास कोई facebook का अकाउंट भी नहीं है, वो भी वो लिंक के द्वारा आ सकता है। तो ऐसे पर्टिकुलर पर्सन को ट्रैक करना, मान लीजिए उस बंदे ने आके कुछ अनाप शराब बक दिया या तो कुछ बहुत ही बकवास बात, बहुत ही बेकार बातें कर डाली, तो उसको ट्रेस करना वगैरह थोड़ा और डिफिकल्ट हो जाता है लॉ एनफोर्समेंट के लिए। और एट द सेम टाइम जो होस्ट है अ, उसके लिए भी बहुत दिक्कत हो जाती है उनको कंट्रोल करने के लिए। तो अ, फिर अ, जैसे मैंने आपको डेटा होर्डिंग के बारे में भी बात किया, डेटा कंजम्पशन के बारे में भी बात किया, तो काफ़ी सारा हमारा जो डेटा, हम जो क्या बात कर रहे हैं वगैरह, उसकी प्रोफाइलिंग भी वहाँ से हो सकती है। फिर अगर होस्ट ने ध्यान नहीं दिया कि जो लिंक उसने बनाया उसने उसको पब्लिक ही छोड़ दिया, तो कोई भी वो रूम में आके चैट मतलब वीडियो कॉलिंग करके बात कर सकते हैं आपस में वगैरह। तो इतने ज़्यादा सिक्योरिटी कंट्रोल्स भी नहीं है, कंट्रोल्स बहुत कम है उसके अंदर।
अब ये सब तो ठीक है कि messenger रूम क्या है, इसका इस्तेमाल कैसे होता है, क्या अच्छी बातें हैं, क्या बुरी बातें हैं वगैरह वगैरह, पर मेरे मन में एक सवाल अभी भी बचा है कि जब इस मार्केट में पहले से ही Zoom, Google Meet, Microsoft Teams जैसे तमाम बड़ी-बड़ी कंपनियाँ मौजूद थीं जो अच्छे से इस्तेमाल भी हो रही थीं, तो अब facebook को क्या ज़रूरत पड़ गई थी इस लाइन में शामिल होने की, और वो भी इतनी देरी से? तो मैंने सोचा कि लगे हाथों हमारे साइबर एक्सपर्ट से इस बारे में भी बात कर ली जाए, और उनका कहना है कि facebook ऐसी कंपनी है जिसे हर चीज़ चाहिए।
मुझे एक ऐसा लगता है facebook जैसे हम कहते हैं एक बहुत बड़ा वो वैसा टाइप का हाथी है जिसको पूरा टाइम जैसे जिसको चारा लगता है, ये ये वैसा ही वही हाथी है जिसको हर प्रकार का हर किसी का चारा लगता है। तो ये अभी तक उसने अगर आपको पता है तो शुरुआत की थी तो खाली टेक्स्ट था, टेक्स्ट से फिर बाद में हम इमेजेस डालने लगे facebook पे, फिर वीडियोस भी होने लग गए हैं, अपने लोकेशंस आने लग गए, बहुत कुछ बहुत कुछ, यानी कि हमारा एक वर्चुअल क्लोन जिसको हम बोलते हैं वो वो एक facebook के पास था। अभी जो जो खाली नहीं था वो था कि मैं लाइव क्या बात कर रहा हूँ, किससे बात कर रहा हूँ वगैरह, वो हो सकता था एक फोन के द्वारा या तो ऐसे चीजों के द्वारा कि मैं क्या डिस्कस कर रहा हूँ। और मुझे समहाउ ऐसा लगता है कि ठीक है कंपटीशन एक साइड पे, क्योंकि हाँ जैसे मैंने आपको कहा क्योंकि हर कोई इसके अंदर उतरा, हर किसी अभी जैसे माइक्रोसॉफ्ट टीम्स आया है, बहुत सारे हर ऑलमोस्ट हर बड़ी कंपनी का एक ऐसा कुछ ना कुछ प्लेटफॉर्म आया है, तो इनको भी ये वो जरूरत तो दिखी ही दिखी होगी। लेकिन साथ में जो इनको जिस हिसाब से डेटा भी मिलेगा, और and let us not forget कि ये जो डेटा है वो एनक्रिप्टेड भी नहीं है, एंड टू एंड एनक्रिप्टेड भी नहीं है, तो इनको जिस हिसाब से वो डेटा भी बहुत सारा मिल जाएगा कि 50 अभी तक कैसी सोच थी कि ये एक जना क्या सोचता है, लेकिन अभी आप एक ग्रुप में क्या सोचते हो, ग्रुप में क्या बात करते हो, वो भी 50 जनों के ग्रुप में, तो ये एक बहुत मतलब बहुत बड़ी चीज हो गई। And this can be use जैसे पहले यूज किया गया है आपको इन्फ्लुएंस करने के लिए, या तो मार्केटिंग के लिए, प्रोफाइलिंग के लिए, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस के लिए, तो ऐसे बहुत सारे कारण हैं।
तो ये थी कुछ बातें messenger rooms के बारे में, जो कहीं तो अपने कंपटीशन जैसे जूम, गूगल मीट से आगे निकल जाता है, तो वहीं काफी बातों में उनसे पिछड़ भी जाता है। इसी के साथ अब मुझे यानी सिद्धार्थ चतुर्वेदी को इजाजत दीजिए। नमस्कार।
खबरों की हलचल और देश विदेश का मिजाज आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.